नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आपने देखा कि पिछला वीक जो था काफ़ी अच्छा गुजरा और काफ़ी अच्छा हमने यहाँ पर मुनाफा बनाया, क्योंकि मार्केट अगर देखें तो मार्केट का जो ट्रेंड था वो काफ़ी लगातार अप ट्रेंड मार्केट चल रहा था। लेकिन इस वीक यानी कि अगले वीक क्या होने वाला है वो सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से मैं करने वाला हूँ। तो मैं इस वीडियो के अंदर सिर्फ और सिर्फ BANKNIFTY की बात करूंगा, क्योंकि BANKNIFTY के अंदर जो ट्रेंड चल रहा है और ट्रेंड में यहाँ पर आगे क्या होने वाला है वो सारी बातें हम लोग करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और चेक कर लेते हैं भाई BANKNIFTY का क्या स्टेटस है। तो अगर आप यहाँ पर अभी देखें तो देखिएगा, मैंने आप यहाँ पर देखिएगा एक लाइन ड्रॉ कर रखी है और चार्ट को मैंने डेली टाइम फ्रेम पे यहाँ पर लगा रखा है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मार्केट का जो ट्रेंड था अभी तक का वो देखिएगा मार्केट लगातार यहाँ से ऊपर की तरफ भागा, ठीक है। इसके बाद देखिएगा मार्केट ने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लिया, यानी कि वहां पर मार्केट लगभग रुका। यहाँ से यहाँ से रुकने के बाद लगातार पहले मार्केट नीचे आया, नीचे आने के बाद थोड़ा सा मार्केट ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा फिर से मार्केट नीचे आया और एक डब्लू पैटर्न बनाते हुए मार्केट ने डब्लू पैटर्न का जो टारगेट होता है उसको यहाँ पर फुलफिल कर दिया है, ठीक है। तो अगर आप देखें तो भाई यहाँ पर देखिएगा कि भाई यहाँ से अगर मैं चेक करूं, यहाँ से देखिएगा तो यहाँ पे जो लाइन है ये लाइन देखिएगा यहाँ पर भी टच हो रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी देखिएगा लाइन ये टच हो रही है, यानी कि हम टोटल अगर चेक करते हैं तो मार्केट का जो रेजिस्टेंस लेवल था वो यहाँ पर टच हो चुका है। मार्केट का जो सपोर्ट यानी कि यहाँ पर मार्केट का जो टारगेट बन रहा था वो टोटली यहाँ पर अचीव हो चुका है। तो साहब अब क्या होगा, तो बताना चाहूंगा दोस्तों, ऐसी कंडीशन जब मार्केट करता है, ऐसा जब मार्केट मतलब कि प्रीवियस अगर ऐसा करता है, जैसे मैं बताना चाहूंगा प्रीवियस क्या हुआ था। जैसा कि देखिएगा मार्केट ने जब यहाँ पर इस यहाँ पर देखिएगा एक नया हाई जब बनाया था तो मार्केट यहाँ से थोड़ा सा नीचे आया था। नीचे आने के बाद थोड़ा सा मार्केट रिवर्स होकर फिर से इस हाई को टच करने के बाद फिर गिरना शुरू किया था। तो यहाँ पर भी मुझे ऐसा लगता है कि वो ही हरकत मार्केट फिर से दोहराए और हो सकता है मंडे के दिन मार्केट यहाँ से ट्रेंड डाउन करता हुआ दिखाई दे, क्योंकि भाई मार्केट की यहाँ पर जो टारगेट थे अभी तक के वो सारे टारगेट यहाँ पर अचीव हो चुके हैं। यानी कि अगर अब बात करूं तो भाई बाइंग करने के लिए मुझे कोई यहाँ पर टारगेट दिखाई नहीं देते। तो टोटली मुझे ऐसा अंदेशा लग रहा है कि मार्केट यहाँ से रिवर्स होने वाला है। तो मार्केट जब रिवर्स होगा तो कुछ इस तरह की मार्केट के अंदर चाल चलेगी। तो वहां पर कौन-कौन से लेवल आपको देखना है और मार्केट जो रिवर्स होगा तो वहां पर क्या-क्या आपको टारगेट रखना है, वो थोड़ी सी बातें हम यहाँ पर कर लेते हैं।
तो रिवर्स होने का एक और अंदेशा जो लग रहा है मुझे, उसके पीछे रीजन आपको बताना चाहूंगा। देखिए, जब भी मार्केट रिवर्स होता है, जैसे कि कैंडल आपकी कुछ इस तरह से बन रही है, ये आप चेक कीजिएगा। जब मार्केट रिवर्स होता है या तो मार्केट डोजी बना के इस तरह से रिवर्स हो जाता है, ठीक है। जैसे कि आपने यहाँ पर चेक किया था, यहाँ पर क्या हुआ था, मार्केट देखिएगा डोजी बना के इस तरह से रिवर्स हुआ था। इसके बाद कभी-कभी मार्केट इस तरह की कैंडल बना के भी रिवर्स होता है, यानी कि ऊपर का जो हिस्सा होगा ना, वो उसकी जो पूंछ रहती है वो काफी लंबी बनती है। तो यहाँ पर अगर देखें तो भाई इस कैंडल का अगर मैं आकार आपको दिखाना चाहूँ, इसका देखिए मैं पास में इसको कर लेता हूँ, और यहाँ पर देखिएगा इस कैंडल की जो ऊपर की पूंछ है वो काफी लंबी है, लेकिन नीचे अगर मैं चेक करूं तो यहाँ पर कोई भी पूंछ नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में भी मार्केट रिवर्स होता है, ये यहाँ पर रिवर्स ओवल होने का संकेत देता है। तो हम मान के चलते हैं जैसे कि मार्केट अगर मंडे के दिन अगर रिवर्स हुआ तो वो क्या लेवल रहेंगे जिनसे मार्केट रिवर्स होगा, वो सारी बातें मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि देखिएगा, अगर मार्केट को रिवर्स होना होगा तो पहली बात, मार्केट जब ओपन होगा मंडे के दिन तो मार्केट आपका छियालीस हजार दो सौ के नीचे ओपन होगा, ठीक है। इस चीज को आप इस पॉइंट को ध्यान रख लिए, ठीक है। छियालीस हजार दो सौ के नीचे मार्केट ओपन होगा, ये चीज पहली कंडीशन रहेगी। और जैसे मार्केट ओपन होगा तो मार्केट एकदम नीचे गिरेगा। जैसे मार्केट नीचे गिरेगा तो छियालीस हजार एक सौ का जो लेवल है ना, इसको ब्रेक करने की कोशिश करेगा। और अगर छियालीस एक सौ का लेवल इसने ब्रेक कर दिया तो मार्केट एकदम गिरेगा और छियालीस हजार पे आके जाके एक बार रुकने की कोशिश करेगा। क्योंकि क्या होता है, जो फिक्स्ड लेवल होते हैं, जैसे कि अपना पैंतालीस हजार हो गया या फिर कि फिक्स्ड अपना छियालीस हजार का लेवल हो गया, तो जो फिक्स्ड लेवल होते हैं इनको मार्केट एकदम ब्रेक नहीं कर पाता। तो यहाँ पर क्या होगा, थोड़ा मार्केट रुकने की कोशिश करेगा, फिर से रिवर्स होगा मार्केट, इसके बाद फिर से उसको ब्रेक करने की कोशिश करेगा। और हाँ, अगर छियालीस हजार का लेवल अगर मार्केट ब्रेक कर देता है तो इसका मतलब होगा कि हमारा मार्केट रिवर्स हो चुका है, ठीक है। इस चीज को आप ध्यान में रखिएगा, इसका मतलब होगा कि हमारा मार्केट रिवर्स हो चुका है। और रिवर्स होने के बाद जो टारगेट आपके रहेंगे वो सबसे पहला आपका टारगेट यहाँ पर रहेगा पैंतालीस हजार आठ सौ का, ठीक है। तो पैंतालीस हजार आठ सौ आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा। पैंतालीस हजार आठ सौ जैसे ही ब्रेक होगा तो मार्केट आपको पैंतालीस हजार सात सौ तक के कल टारगेट दिखा देगा, यानी कि मंडे के दिन ये टारगेट आपको दिखा देगा। यानी कि अगर हम देखें तो मार्केट अगर रिवर्स होगा, थोड़ा बड़ी कैंडल से रिवर्स होगा, क्योंकि छोटी मोटी कैंडल से मार्केट रिवर्स नहीं होता। तो एक तो रीजन ये रहा, रिवर्स अगर होगा तो ये सिनेरियो आपको मिलने वाला है। अब एक और सिनेरियो आपको बता दूं, अगर ये हुआ तो क्या होगा, ठीक है। इससे मार्केट के अंदर एक डाउनफॉल नजर आने वाला है। तो ये अपना सिनेरियो अपन ने समझ लिया, ये सिनेरियो अपना क्या था, मार्केट का रिवर्सल का, डाउनफॉल का। अब समझ लेते हैं, जैसे कि मान के चलिए कि मंडे के दिन मार्केट अगर साइडवेज हुआ तो क्या कंडीशन रहेंगी।
तो देखिएगा साइडवेज आपका मार्केट अगर रहेगा तो मार्केट देखिएगा रेंज एक बनाएगा, जिसमें रेंज आपकी रहेगी ऊपर की छियालीस हजार चार सौ, ठीक है, ये रेंज रहेगी, और एक नीचे की रेंज रहेगी छियालीस हजार एक सौ। तो इसको मार्केट ब्रेक नहीं करेगा, समझ लीजिएगा कि मार्केट आपका साइडवेज चलने वाला है, ठीक है। तो आपने यहां पर ये चेक कर लिया कि भाई मार्केट अगर इस रेंज में रहेगा तो मार्केट आपका साइडवेज चलेगा, ठीक है। और एक और चीज बता दूं, अगर मार्केट छियालीस हजार तीन सौ भी टच नहीं किया तो इसका मतलब ये बात पक्की होगी कि मार्केट छियालीस एक सौ ब्रेक करेगा। लेकिन अगर मार्केट अगर छियालीस हजार चार सौ से लेकर छियालीस हजार एक सौ अगर चलेगा तो डेफिनेटली मार्केट साइडवेज में रहेगा, यहाँ पर कोई भी एक ट्रेंड यहाँ पर नहीं बनाएगा। हो सकता है छोटा मोटा मूवमेंट आ जाए, लेकिन भाई यहाँ पर कोई बड़ा मूवमेंट नहीं आएगा। लेकिन जो मैंने आपको बताया डाउन का सिनेरियो जो रहेगा वो क्या रहेगा, मार्केट जैसे ओपन होगा, ओपन होते से मार्केट नीचे गिरेगा, गिरने के बाद छियालीस हजार एक सौ ब्रेक करके एकदम मार्केट नीचे आएगा, उस तरह से मार्केट टोटल डाउन ट्रेंड में आ जाएगा, ठीक है। ये दो बात मैंने कर ली, साइडवेज की बात कर ली, डाउन ट्रेंड की बात कर ली। अब बात करते हैं साहब अप ट्रेंड की। अगर मार्केट यहां से अप ट्रेंड पकड़ता है तो मार्केट को क्या करना पड़ेगा। सबसे पहली बात, अगर मार्केट को यहां से अप ट्रेंड के अंदर जाना है तो सबसे पहला मार्केट को छियालीस हजार चार सौ जो लेवल बन रहा है ये काफी ज्यादा मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट लेवल बन रहा है। इसको मार्केट को ब्रेक करना पड़ेगा। जो नेक्स्ट अपना लेवल रहेगा वो छियालीस हजार पांच सौ रहेगा, जिसको मार्केट को ब्रेक करना पड़ेगा, तब जाके मार्केट के अंदर एक तेजी आएगी, अदरवाइज नहीं आएगी। तो छियालीस हजार पांच सौ मुझे नहीं लगता कि मार्केट ब्रेक करे, क्योंकि जब भी मार्केट बढ़ता है तो थोड़ा मार्केट क्या करता है, थोड़ा आराम करता है, थोड़ा नीचे आता है। नीचे आने के बाद फिर से मार्केट सपोर्ट लेगा और इसके बाद फिर जब मार्केट ऊपर जाएगा तब जाके नया हाई बना पाएगा। ये सब मार्केट का नियम होता है। तो ये चीज आपको ध्यान में रख के काम करनी है। मंडे के दिन मैंने सारी चीजें आपको बता दी भी ऐसा ऐसा होने वाला है, और ये जहां पर भी आपको हो रहा है, जो मैंने आपको लेवल दिए हैं वो लेवल आपके हर जगह काम में आएंगे, ठीक है। जो मैंने आपको लेवल दिए सर, अगर ये अगर ब्रेक होते हैं तो समझ जाना कि भाई आपका पैसा कमाने का दिन है। तो मैंने आपको सारी चीजें क्लियर कर दी, साइडवेज भी क्लियर कर दिया, डाउन ट्रेंड भी क्लियर कर दिया, अप ट्रेंड भी क्लियर कर दिया। अब बस आपको सभी चीजें नोट करके मंडे के ट्रेडिंग सेशन के अंदर बैठना है, और जैसे ही मार्केट जिधर का भी लेवल ब्रेक करेगा तो वहां पर आपको ट्रेड करके अच्छा खासा मुनाफा बना लेना है।
ठीक है, तो दोस्तों मैं जो जानकारी देता हूँ कोई नहीं देगा आपको ये जानकारी, क्योंकि भाई सभी लोग मार्केट में एक तरफा बताते हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन मैं सारी चीज़ आपको बताता हूँ, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बताता हूँ। और इसके अलावा लाइव मार्केट में मैं आपको टेलीग्राम की मदद से, टेलीग्राम के थ्रू आपको बताता रहता हूँ कि वो मार्केट अब क्या करेगा। तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको मॉर्निंग में पता चल जाता है कि मार्केट का आज का सपोर्ट लेवल क्या रहेगा। और ये जैसे ही ब्रेक होगा, लाइव मार्केट के दोस्तों देखिए सपोर्ट अलग होते हैं, लाइव मार्केट का रेजिस्टेंस अलग होता है, मार्केट क्लोजिंग का सपोर्ट रेजिस्टेंस अलग होता है। तो लाइव मार्केट का अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से अभी ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको लाइव मार्केट में सपोर्ट रेजिस्टेंस मिलता रहे और आप मार्केट का डायरेक्शन समझ के इजीली एक बड़ा मुनाफा बना पाओ। दोस्तों देखिएगा मार्केट काफी ज्यादा आसान हो गया है। अगर आप सोच रहे हो कि पुराने जमाने की बात हम लोग कर रहे हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब हम लेटेस्ट जमाने में बैठे हैं, अभी एआई के जमाने में बैठे हैं, ठीक है। अभी एआई टेक्नोलॉजी आ गई जो कि आपको बताती कि आपको कहां पर बाय करना है, कहां पर सेल करना है। जैसे मैं यहाँ पर अब बताऊं BANKNIFTY के, अगर मैं बताना चाहूँ BANKNIFTY के ऊपर, तो अगर मैं इसको डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग देखता हूँ पोजिशनली, तो BANKNIFTY देखिएगा पोजिशनली जो बाय हुआ था वो यहाँ से हुआ था लगभग पैंतालीस हजार छह सौ संतानवे से, यानी पैंतालीस सात सौ के आसपास पोजिशनली बाय हुआ था, जिसके जो टारगेट थे तीनों यहाँ पर अचीव हो चुके हैं, यानी कि यहाँ से भी एक रिवर्सल की संभावना लग रही है। उसके साथ साथ अगर हम देखें तो intraday के अंदर अगर मैं बात करता हूं तो BANKNIFTY देखेगा intraday के अंदर यहाँ पर अगर चेक करें तो intraday के अंदर जो बाय सिग्नल जनरेट हुआ था उसका टारगेट यहाँ से यहाँ तक मिल चुका है। इसके बाद देखेंगे intraday के अंदर सेल सिग्नल जनरेट हुआ था, लेकिन किसी काम का नहीं था क्योंकि अपनी कंडीशन मैच ही नहीं कर रहा था। तो इस तरह से देखा जाए ओवरऑल तो BANKNIFTY ने हमें काफी ज्यादा मुनाफा दिया। Software ने वहां पर आपको पहले ही हर चीज बता दी थी, जिसकी मदद से आप इजीली मार्केट में काम करके अर्निंग कर सकते हो। और अगर, अगर आप चाहते हो BANKNIFTY ऑप्शन में ट्रेड करके पैसा अर्न करना, तो हमारे पास BANKNIFTY ऑप्शन का एक जोरदार Software है जो कि इंडिया के अंदर किसी के पास आपको नहीं मिलेगा। इसकी जो एक्यूरेसी आती है लगभग 99% एक्यूरेसी आती है, जिसकी मदद से आप इजीली मार्केट में ट्रेड करके अच्छा खासा मुनाफा बना सकते हो। तो हमारे बहुत सारे क्लाइंट डेली बेसिस पर अच्छा खासा मुनाफा बना रहे हैं, तो आप भी इसको यूज करके अच्छा खासा मुनाफा बना सकते हो BANKNIFTY ऑप्शन के अंदर। तो Software की ज्यादा जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर कॉल करके Software का लाइव डेमो आप देख सकते हो। और दोस्तों सिंपल से यही बताना चाहूँ कि अगर मार्केट के अंदर आपको सच में पैसा बनाना है ना दोस्त, अगर आपको चाहिए कि यार सच में एक ऐसा चीज मिले जो कि भाई डेली बेसिस पर अर्निंग करके दे, तो भाई हमारा चैनल अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको जो चीजें मिलेंगी मार्केट में कहीं नहीं मिलेंगी। और ये चीज मैं आपको बता दूं, मैंने जो आपको लेवल दिए ना, इनको सोमवार के दिन आजमा के देख लेना, डेफिनेटली आप मुनाफा बनाओगे, ये मेरा वादा आपसे। तो आशा करता हूं दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलता है एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.